हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में आज मैं आपके साथ फिरेकावने इस भी सेयर करें पड़ी क्रिस्पी ये बिल्कुली सिंपल और शरल तरीकिस में बता होगे तो इसका बैटर है बेसित अगर बेटर आपको अच्छा त्यार होगा तो आपके जो कड़ी अच्छी बनेगे तो देखिए हमारी बेटर तियार हुए तो अच्छे लिए प्रिपरेश्व करते हैं कैसे इसे बिनाना है तो सबसे पहले एक बॉल देंगे उसमें मैं दो कटोरी पेस अंग होगी अब इसमें मैं घंती और नमक नमक टेस्ट के एकोडिंग डाले पकोड करना है पानी थोड़ा थोड़ा डालना है ताकि ज्यादा यह पतला हो जाए नहीं कुछ बातों का ध्यान रगना है तो देखिए इसे बस अगर आपके पास वीपर हो तो आप उसे वीपर कर सकते हैं अब इसे प्टेश्ट नहीं है लुँट आपके अब तरह से फेट रहा रहा है जितना आप इसे फेटेंगे आपके पकोड़ी उतनी ही इस फुले-फुले और इस पंजी टैप से बनेंगे तो देखिए हमारा बैटर जो है रेडी हो चुका है रहा है इसको ठापके तो पास मिनट के लिए रख देंगे तो दिखिए हमारा बैटर के त्यार है आप दिखिए मैंने मेर्च, कड़ी पत्ता, लसन और प्याज, इस चीज़ों से बनाऊंगी तो जिने मेरे पैंबे गर जितनी पकोडे है सारे पकोडे को में मस्टर ओइल नहीं फ्राइब करेंगी तो जिने पकोडे तल लेते हैं फड़ा फड़ा देखिए पकोडे तल गई है हम इसी तरह सारे पकोड़े तल लेंगे जो पकोड़े हमें बनाने हैं फिर जो बचे हुए तेल है उसमें मैं जीगा, मेथी, सर्सू दालती हूं इच अपने लगे हैं तो उपरस हम इसमें एकड़ी पता डाल देंगे इसके बाद हम प्याज और मिर्च भी टाल देंगे और इसे हमें अच्छी तरह से फ्राइब करेंगे इसमें मेथी का भी टेस्ट बहुत अच्छा होता है और दिखें यह फ्राइबना सुरू हो चुका है जैसे ही तोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें नमक एड़ कर देंगे भलती और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे जब तक यह फुन रहा है तब तक हम एक और थ्यारी कर लेते हैं तहीं और बेशन का जो गूल बचा हुआ है उसमें मैं दही डाल दी हूँ और उसमें अच्छी तरह से फिटना है जिसका हम ग्रेवी बनाएंगे ग्रेवी बनाएंगे इधर हमारा यह भी फूंग गया है इसमें डाल देते हैं ग्रेवी के लिए अब इसे हमें कंटिन्यू चलाना है तो देखे एक वाल जैसे ही आजाएगा हम इसे फकोड़ी छोड़ देंगे और इसे हमें बस ठक देना है बहुत वाल नहीं करना है तो बस देखे हमारा त्यार हो गया है इसे दख देंगे और हरी धनियासे से गानिश कर देंगे हमारा जो है कड़ी वो त्यार है तो दोस्तों आपको कैसी लगी मेरी कड़ी किसी पंसी एक तो सरल आसान तरीकी से बनाएं कोई रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं अपने दोस्तों सचाला से जादा से शेयर करें मैं ऐसे सिंपल हेल्दी इंगेट्स के साथ रेसिपी से लेकर आती रहूँगी थैंक्यू दोस्तों अज़ाएं